रेल्वे स्टेशन्स पर यदि आप कुछ खाना चाहते हैं तो इसके लिए जादा पैसे चुकाने होंगी क्योंकि रेल्वे ने सभी जन आहार के इंद्रों रिफरेश्मेंट रूम्स में खान पान महेंगा कर दिया है। काने के सामान पर 5 रूपे से लेकर 15 रूपे तक की बढ़ोतरी की गई है। हाला कि चाह पहले की तरह 10 रूपे ही मिलती रहेगी। नई दरें ततकाल प्रभाव से लागू हो गई हैं। इससे फ़हले ट्रेनों में खान पान की दरें बढ़ाई गई थी जिनें मार्ज से 35 हो गया है। नॉन वेजिटेरियन जिसमें ब्रेड बटर आमलेट्स हा वो 30 से 45 हो गया है। साथ में कुछ हमने जो काफी लोगों की डिवान रहती हैं मतलब काफी पॉपुलर आइटम हैं बिरियानी वो इंट्रोडियूस किया है। भुशित कर्फ्यू जैसे हालात बना दिये हैं। राज्यों का हाल बेहाल कर दिया है। कुदरत के सफेद कोहराम से लोगों का जीना मोहाल हो गया है। ये तस्वीरें हिमाचल प्रदेश के कुलू की हैं। बर्फ की ये सफेद चादर देखने में भले ही खुबसूरत लगे। लेकिन यहां के लोगों के लिए किसी आफ़त से कम नहीं। मालना गाओं पूरी तरह बर्फ से ढख चुका है। भारी बर्फ बारी की वज़ह से लोग अपने घरों में कैद रहने को मजबूर हैं। तापमान माइनस में हैं। लोगों की जिन्दगी मानो थम गई है। हिमाचल प्रदेश में पिछले तीन दिनों से लगातार बर्फ बारी हो रही है। हिमाचल की सोलांग वैली परियटकों से पूरी तरह गुलजार है। शिमला में भी चारो और बर्फ का राज है। घर, मकान, दुकान, पेड, हर और बर्फ ही बर्फ है। परियटकों के लिए दिसंबर में इतनी बर्फ किसी सौगात से कम नहीं है। मौसम विभाग की माने तो हिमाचल प्रदेश के परवतिये इलाकों में 21 दिसंबर तक ऐसे ही बर्फ बारी होती रहेगी। भारी बर्फ बारी की वजह से हिमाचल के कई आलाकों में पानी की समस्या खड़ी हो गई है। कई जगह रास्ते बंद है। मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर चाक चौबंद व्यवस्था का वादा कर रहे हैं। बर्फ बारी के कारण कुछ जगा थोड़ी कठना ही आती है। रास्ते बंद हुए हैं, सटके बंद हुई हैं, कुछ जगा पेजल योजनाय प्रभावित हुई हैं, कुछ जगा बीजली प्रभावित हुई है। उस देटी से सभी विभागों को आदेश दे दिए गया। लाहॉल्स पिती में नैशनल हाईवे भी बंद पड़ा है लाहॉल्स पिती में 134 सड़के ऐसी है जो बर्फबारी के कारण बंद हो गई है लाहॉल्स पिती और हुतांग दर्रा में बर्फबारी के चलते दूसरे इलाकों से संपर्क पूरी तरह कट गया है साथ ही कई इलाकों में बिजली विवस्ता जहां ठप पड़ी है लाहल स्पिती के केलांग का तापमान माइनस नौ डिग्री दर्च किया गया है जो पूरे हिमाचल प्रदेश में सबसे कम तापमान है बर्फबारी कुदरत की नेमत है लेकिन ये नेमत कोहराम की शकल में तीन पहाडी राज्यों में गिर रही है जम्मू कश्मीर के उचाई वाले इलाकों में बर्फबारी कहर बनकर तूटी है लेकिन श्रीनगर में आज मौसम ने थोड़ी करवट ली और बरबारी नहीं होने से लोगों को थोड़ी राहत मिली है लेकिन सर्द हवाओं की वजह से तापमान माइनस तीन डिगरी दर्च किया गया है ब्यारो रिपोर्ट जी मीडिया